हेलो दोस्तों, गुड मॉर्निंग। कैसे हैं आप सभी? उम्मीद करते हैं आप बहुत बहुत अच्छे होंगे। हम सभी ठीक हैं। आज डेट है सत्रह दिसंबर और दिन है शनिवार। तो यहाँ पर देखिए चाय बन रही है और सुबह के साढ़े छः बज चुके हैं और चूल्हे की पुताई ना मैंने सुबह ही की थी, तो बस ये थोड़ा थोड़ा सूख गया था तो फिर मैंने चूल्हा जला लिया था। और पता है हमारे यहाँ ना साढ़े पाँच बजे लाइट चली जाती है ना सुबह टाइम, तो फिर आठ बजे आती है। इस वजह से अंधेरे में कोई काम नहीं करते बनता। और देखिए साढ़े छः या सात सात बजे तक दिन निकलता है, तो मैंने कुछ नहीं किया। सुबह उठकर ना बस गेट के बाहर झाड़ू लगाई, इसके बाद जो है तो चूल्हे में पुताई की और बस यहाँ पर चाय बनाने के लिए बैठ गई, क्योंकि ना अंदर झाड़ू लगाते नहीं बनती झाड़ अंधेरे में। तो मैंने चाय बनाई थी, जब मैंने चाय चढ़ाई थी पकने के लिए तभी मैंने इनको जगा दिया था। तो बस अंश जो है तो उठ गया है और अंश के पापा उठ गए हैं और चाय मैंने सभी के लिए छान दी है। आकृति फ़िलहाल अभी सो रही हैं, तो यहाँ पर मैंने तवेली में पानी रख दिया है गर्म होने के लिए। मैंने इसलिए पानी रखा है इसमें क्योंकि ना मुझे बनानी है दाल, तो हम लोग जो कुकर में दाल बनाते हैं ना वो गल जाती है और ये जो तवेली में हम लोग दाल मतलब पकाते हैं तो ये धीमी आंच में अच्छे से पक जाती है। तो यहीं पर अधन आ रहा है और तब तक मैं चाय भी पी लेती हूँ, तब तक ये पानी जो है तो खौलने लगेगा, अधान आ जाएगा। तो यहाँ पर सभी लोग चाय पी रहे हैं, बस आकृति बन रही है, हम तीनों लोग पी रहे थे। तो चाय वाय पी ली थी। इसके बाद जो है तो ये दाल मैंने धुल कर के ले आई हूँ और ये ना पकती रहेगी यहीं पर, और यहीं पर मैं चूल्हा जला जलाती रहूँगी। वरना देखिए कंडे की जो आग होती है ना ये जल्दी से मतलब बुझ जाती है, तो इस वजह से लकड़ी होती है तो आराम आराम से पकती रहती है। तो यहाँ पर जो है तो मैं इसे जलाती भी जाऊँगी और यहीं पर जो है तो अपना वीडियो का भी काम करती जाऊँगी। तो दाल डाल दी थी, इसके बाद नमक डाल दिया है, तेल डाल दिया, बस इसे ढक दूँगी। और ये बर्तन है जो चाय के, तो बस इनको समेट करके मतलब रख दिया है मैंने धुलने के लिए। और यहाँ पर देखिए मैं अपना वीडियो जो है तो अपलोड कर रही हूँ अभी। और यहीं पर दूध रखा था थोड़ा सा डिब्बे में, तो बस उसे भी पका लिया है। यहाँ पर दाल मेरी पक गई है, तो चूल्हा जो है तो मैंने धीम कर दिया था, जलाया नहीं था फिर फिर और दाल को उतार के मैंने रख दिया है। और अभी आ गई हूँ मसाला पीसने के लिए दाल वाला, क्योंकि ना मैं दाल जब मैं चूल्हे में बनाती हूँ ना तवेली में, तो मैं मसाला ना पीस के डालती हूँ और इस इसका जो टेस्ट होता है ना बहुत अच्छे से निखर के आता है। तो मैंने धनिया, मिर्ची, हल्दी, अदरक बस और जीरा खड़े वाले यही पीसे हैं। और अंश तैयारी कर रहा है स्कूल की, सो बस ये ना अपनी ड्रेस पहन रहा था। तो सिल का जो मैंने मसाला है तो पोंछ लिया था और सिल को टिका दिया। यहाँ पर मैंने रख दिया कढ़ाई, सो आकृति भी अब मतलब सो कर के उठ गई हैं। और यहाँ पर मैंने तेल डाल दिया कढ़ाई में। तेल गर्म हो गया था तो जीरे डाले थे, जीरे चटक गए थे थोड़ा सा, तो लहसुन डाल दिया है। और लहसुन मैं डालती हूँ, सर्दी का टाइम है लहसुन नहीं नुकसान करता है। और वैसे भी अरहर की दाल गर्म होती है, पर कोई नहीं, सर्दियों में चलता है गर्म चीज़ खाने में, है ना। यहाँ पर जो है तो लहसुन फ्राई हो गई थी तो प्याज डाल दिया था, प्याज भी फ्राई हो गया था, थोड़ा सा मतलब दो मिर्ची काटी थी मैंने हरी, तो बस उनको भी डाल करके फ्राई कर लिया था। इसके बाद मैंने ये मसाले डाले हैं और मसालों को थोड़ा सा भूनूँगी और इसके बाद एक टमाटर डाल दूँगी।
तो टमाटर भी मैंने डाल दिया है, साथ में मैं नमक डालूँगी थोड़ा सा टमाटर गलने के हिसाब से। हम थोड़ा ध्यान से नमक डालेंगे क्योंकि ना दाल में भी डाला है तो यहाँ पर मसाले भुन गए हैं, नमक वगैरह मैंने डाल दिया था तो अभी मैं दाल को डाल देती हूँ। और दाल को डालने के बाद इसे थोड़ा एक उबाल आने तक पकाएँगे, इसके बाद फिर मैं इसे उतार करके रख दूँगी। तो यहाँ पर ना मैं अंश जा रहा था स्कूल तो उसी के लिए बातें कर रही थी तो यहाँ पर देखिए दाल मेरी पक गई तो बस इसे मैंने उतार लिया है और कटोरे में रख रही हूँ। और यहाँ पर मैं अंश को डांट रही थी, बोलता है कि मुझे दाल रोटी नहीं खानी है, कहीं कुछ नहीं खाना, परेशान करके रखे। तो अभी जो ये बर्तन थे तो बस इन्हें उठाकर धुलने के लिए रख दिया है। यहाँ पर ये तबेली में पानी फिर से लेकर आई हूँ क्योंकि ना मुझे कम्बल वगैरह धुलना है तो गर्म पानी में डालूँगी तो जल्दी से मैल कट जाएगा। और यहाँ पर आ गई हूँ रूम में। तो ये देखिए कितना मतलब फैला हुआ है तो बस ये सारी चीज़ें समेट देती हूँ। कपड़े रखे हैं तो बस इनको तहा करके घड़ी करके रख दूँगी इनकी जगह पर। और ये जो खाट वगैरह इसे निकाल के दूसरे वाले रूम में रख दूँगी। तो ये कपड़े हैं जो मैंने परसों के दिन पहने थे। तो बस इनको मतलब समेट कर इस वाली अलमारी में, सामने वाली में दो अलमारी मतलब कपड़ों में हो जाती हैं। तो इन्हें ना रख करके यहाँ पर पर्दा लगा देते हैं, थोड़ा अच्छा दिखने लगता है ना। और कपड़े दिखते हैं सामने, धूल धूल मिट्टी भी जाती है तो इस वजह से पर्दा लगा देती हूँ तो डस्ट वगैरह ज़्यादा नहीं जाती है। यहाँ पर मैं बेडशीट को भी ठीक कर दे रही हूँ, इसके बाद जो है तो खाट वगैरह निकाल के फिर मुझे लगानी है झाड़ू। सुबह अंधेरा रहता है, पाँच मतलब साढ़े पाँच बजे से मतलब मैं बता रही हूँ ना कि सात बजे दिन निकलता है, तभी सात बजे मतलब उजेला होता है घर के अंदर, जब अच्छे से दिन निकल आता है। तो अंधेरे में झाड़ू लगाते नहीं बन रही थी, इस वजह से फिर मैंने नहीं लगाई तो अभी मैं लगा लगा रही हूँ। और आज ना मेरा वीडियो काफ़ी लेट जा रहा है, क्योंकि ना रात में मैंने एडिट नहीं किया था तो सुबह तो टाइम ही नहीं मिल पाता, इस वजह से फिर जो है तो लेट आ ही रहा है। तो बस कोई नहीं, आप लोग देख लीजिएगा। तो यहाँ पर देखिए झाड़ू लगा रही हूँ और मैं गेट के पीछे झाड़ू लगा रही हूँ। तो मैं ना ऐसा करती हूँ, डेली जो है तो मैं हर चीज़ को हटाकर झाड़ती हूँ, इससे ना कचरा जो है तो जमा नहीं होता। फिर अगर हम इकट्ठी क्लीनिंग करती है ना मतलब ज़्यादा दिनों में तो वो बहुत ज़्यादा दिक्कत देती है। इस वजह से ना रेगुलर हम एक जैसी क्लीनिंग करते रहते हैं ना तो फिर ज़्यादा परेशानी नहीं होती है हम लोगों को झाड़ मतलब ये सब सफ़ाई करने में। तो तो मैं वहाँ से झाड़ू लगा करके आ गई थी और अभी जो है तो मैं यहाँ पर इस वाले मतलब ये तखत का जो है तो बेडशीट को मैंने झाड़ दिया है। इसके बाद फिर मैं यहाँ पर भी झाड़ू लगा लूँगी। और वैसे भी यहाँ पर कोई लेटता नहीं है, पर जैसे रात में मैं खाना वगैरह बनाती हूँ तो शाम को अम्मा जी आ गई, थोड़ी देर के लिए लेट गई तो लेट गई। अगर नहीं लेटती हैं तो फिर मैं खाना बनाती हूँ ना तो वहीं पर चूल्हे के पास बैठी रहती हैं और खाकर वहीं से चली जाती हैं। तो यहाँ पर मैंने सब पूरे घर में झाड़ू लगा दी है, बस यहाँ पर ये देख सकते हैं आप लोग कितनी ज़्यादा राख हो गई है। तो बस यहाँ पर भी झाड़ू लगा करके इसे कचड़े को ना भर लेती हूँ, ताकि मैं जब नहा कर रोटियाँ बनाने आऊँ ना तो मेरा ना जो है तो मूड जो है अच्छा फ्रेश फ्रेश रहे।
ये साफ़ सफ़ाई हो जाती है तो काम मतलब कोई भी काम करने में मन भी लगता है। तो यहाँ पर मैं इनकी पॉकेट को देख रही थी, कुछ है तो नहीं है, क्योंकि ना इनके थोड़ा एक दो जोड़ी कपड़े भी धुलने हैं मुझे और ये कम्बल वगैरह। तो यहाँ पर ना ये बाबू आया हुआ था तो बस इसे ना मैं थोड़ा खिला रही थी तो ये ना आ ही नहीं रहा था मेरे पास। तो ये देखिए मैंने दिखाया, देखो कैमरा तो थोड़ा सा रुका नहीं नहीं रुक रहा था। इसके ना जो जूते हैं ना तो जूते के फीते छूट गए थे तो मैंने कहा गिर ना जाए, इसलिए फिर मैंने इसके जो फीते हैं इसे बाँध दिया। इसके बाद ये चला गया छत पर, क्योंकि ना इसका चाचू आया था, अंश के साथ में खेलने वाला है, उसका दोस्त है तो बस वो आया था खेलने के लिए तो उसी के साथ में आ गया था। तो यहाँ पर मैंने आधे कपड़े भिगो दिए थे, बस इसके बाद ये कम्बल भिगो देती हूँ, पानी, गर्म पानी डाल करके, और ये अच्छे से फूलता रहेगा। तब तक मैं जा कर के पोछा वगैरह कर लूँगी और इसके बाद मिलूँगी आपसे। तो पोछा वगैरह कर लिया था, इसके बाद जो हरे वाले टब के कपड़े थे वो सारे मैंने धुल कर निचोड़ कर अच्छे से रख दिए हैं, बस उन्हें सूखने के लिए फैलाने जाना है। तो फिर मैंने कहा ये कम्बल भी मैं जो है तो धुल लेती हूँ और इसके बाद फिर मैं सारे कपड़े इकट्ठे ही मतलब फैलाऊँगी। तो यहाँ पर देखिए कम्बल ऐसे तो धुलने वाला था नहीं, तो इस वजह से मैंने पैरों से जो है तो कचर कचर के धुला ऐसे। तो इससे ना बहुत ज़्यादा काला काला मिट्टी जैसा निकल रहा था, ये देख सकते हैं आप लोग भी देख रहे होंगे, तो बहुत ज़्यादा निकल रहा था। तो मैंने इसी तरीके से इसे धुला है पानी डाल डाल के, तो सारी जो धूल मिट्टी थी वो निकल गई है। और इसे ना पानी ना कम्बल धोते टाइम ना पानी भी पूरा ख़त्म हो गया था टंकी का, तो बस टंकी को भी मैंने साथ में साफ़ कर दिया। इसके बाद फिर मैंने समर चलवाया अम्मा जी से और ये पानी भर भर के फिर मैंने कम्बल को अच्छे से निचोड़ा और निचोड़ करके इसे रखा। जब तक ये सफ़ेद मतलब साफ़ पानी नहीं निकलने लगा तब तक मैंने इसे अच्छे से बोर बोर के धो लिया है पानी से। और बस इसका जो साफ़ पानी देख सकते हैं आप लोग दिख रहा है, तो बस अभी ये धुल गया है तो इसे जो है तो निकाल दिया। और यहाँ पर गर्म पानी मैंने अपने नहाने के लिए भी कर लिया था। मैंने कहा लाइट ना होगी तो फिर मैं नल से लेकर आऊँगी और उसी में पानी मिला करके फिर मैं नहा लूँगी। तो अभी एक पानी से और धुलूँगी मैं कंबल को, तो ये अच्छे से मतलब साफ़ हो जाए। और देखिए गंदे कपड़े ओढ़ने में ना पहनने में किसी चीज़ में नहीं ठीक लगते हैं मुझे, तो कुछ भी नहीं। मैं अगर एक घंटे के लिए भी अपने कपड़े पहनती हूँ ना तो उन्हें भी मैं आ, सर्फ से धुलती हूँ, क्योंकि ना मेरी आदत है मैं गंदे कपड़े बिल्कुल भी नहीं पहनती, ना मुझे अच्छे लगते हैं। तो यहाँ पर देखिए ये कम्बल जो है तो मैंने धुल कर रख दिया है, इसका पानी यहीं से छटता रहेगा और मैं तब तक नहा लूँगी। तो पहले मैं सारा पानी भर लेती हूँ और यहाँ पर ना <laughs> टंकी भर गई थी मेरी, तो बस ये जो टब वगैरह है तो बस इनको भी भर लेती हूँ और इसके बाद नहाऊंगी, आकृति को भी नहलाना है। सो दोस्तों आज का मेरा अगर वीडियो आप सभी को अच्छा लगे तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लेना और साथ में बेल आइकन को प्रेस कर देना, अपने दोस्तों के साथ रिश्तेदारों के साथ शेयर करिएगा। यहाँ पर देखिए सारे कपड़े मैंने फैला दिए हैं और ये आकृति लेकर आई है झाड़ू, क्योंकि ना मुझे यहाँ पर इस वाली दीवार में जो है तो कंबल को फैलाना है तो यहाँ पर मैं थोड़ा सा झाड़ू मार दूँगी तो इस वजह से फिर जो है तो ये जो धूल है ना, ये हट जाएगी। इसके बाद फिर मैं यहाँ पर कम्बल को टांग दूँगी। तो आकृति ने अपने फेस में देखिए क्रीम लगा रही है। और सुबह ना नहाने के बाद ना छत में आओ तो बहुत अच्छा लगता है, क्योंकि ना पूरे घर में ना ठंडा ठंडा लगता रहता है सर्दियों के टाइम। धूप वगैरह तो आती नहीं है, सॉरी, धूप वगैरह तो आती नहीं है घर के अंदर तो पूरा घर ना ठंडा रहता है। तो यहाँ से देखिए, ये देखिए कम्बल को मैंने फैला दिया, यहाँ से बहुत अच्छी धूप लग रही है। तो बस इसी साइड में फैला देती हूँ तो जल्दी सूख जाता है, पर ना दो दिन लग जाते हैं इसे, क्योंकि किनारे नहीं है इसके सूखते हैं। तो यहाँ पर मैं कंबल वगैरह फैला दिया था, इसके बाद मैं आकृति के बालों में तेल लगा रही थी, मुझे गुस्सा आ रही थी क्योंकि सर यहाँ हवा करती है तो इस वजह से नहीं बन रहा था मुझसे। तो बस इसके जो है तो तेल लगा दिया बालों में और कंघी कर दी है, मैं भी अपने तेल लगा लूँगी, थोड़ा सा धूप लेगी, इसके बाद फिर मैं जाऊँगी खा रोटियाँ बनाने के लिए, क्योंकि ना अब लगी है बहुत ज़ोर से भूख। तो बस खाने <laughs> रोटियाँ बना करके फिर आप लोगों से मिलेंगे। तो यहाँ पर देखिए आकृति खा रही है और जितनी भी मैं रोटी, आकृति शोर मत मचाओ, जितनी भी मैं रोटियाँ सेकती जा रही हूँ तो बस आकृति की थाली में रखती जा रही हूँ, क्योंकि ना डलिया नहीं थी तो मैंने कहा तुम अपनी थाली में ही रखवा लो, क्योंकि ना ये एक साइड जो है तो दाल रखे, एक साइड रोटियाँ, तो ये अंश के पापा बोल रहे थे इतनी सारी रोटियाँ खाओगी, तो बस उन्हीं को देख रही थी ये ये देखिए। तो आप लोग भी आ जाइए दाल रोटियाँ खाने के लिए, मैंने अभी खाया नहीं है। तो खाना वाना खाने के लिए मैं अपना इंतज़ाम कर रही थी। कल ये जो मट्ठा लेकर आए थे तो बस उसी में मुझे तड़का देना था, तो बस इसमें जो है तो छौंक लगा रही हूँ। तो यहाँ पर मैंने चमचा को रख दिया गर्म होने के लिए, इसमें तेल डाल दिया है और ही राई जीरा से तड़का दे दूँगी, नमक डाल दिया है। तो दोस्तों आज का मेरा वीडियो यहीं तक रहेगा। अगर आप सभी को अच्छा लगे तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लेना। अगर मे, मेरी मेहनत अगर आप सभी को थोड़ा सा भी अच्छी लगती हो, मेरे काम आप सभी को अच्छा अच्छे लगते हो और कुछ आपको सीखने को मिलता हो तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करिएगा। जो मैं करती हूँ और जो हम खाते पीते हैं वही दिखाते हैं। मिडिल क्लास फैमिली के लोग हैं तो वैसा ही खाते पीते हैं, वैसे ही रहते हैं, तो वही दिखाते हैं आप लोगों को। तो मट्ठे में मैंने तड़का दे दिया है।
तो रायता देखिए छौंक दिया मैंने। तो रायता छौंक दिया, अभी जा रही हूँ खाने के लिए क्योंकि ना लगी है भूख तो मतलब बस खाना तैयार कर रही हूँ, रोटियाँ बना के आई हूँ। और टाइम ना एक बीस हो चुके हैं। सुबह ना मतलब चाय नमकीन कर ली तो फिर इतनी जल्दी भूख भी नहीं लगती, तो दिन होता है छोटा, तो इस वजह से। चलिए फिर खाना वाना खा लें हम भी, आप लोग तो खा चुके होंगे।